Hi friends, मैं dharmendra अपने YouTube channel amazing pathshala में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं UP board CLASS 12 की text book को पढ़ाने की शुरुआत करने जा रहा हूं। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि CLASS 12 की अंग्रेज़ी को तीन सेक्शन में बांटा गया है, प्रोज, पोएट्री और शॉर्ट स्टोरी में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम प्रोज सेक्शन के अंतर्गत first lession a girl with a basket का अध्ययन करेंगे, जिसके लेखक विलियम सी डॉगलस हैं। दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं इस लेसन की समरी को हिंदी में बता दूं ताकि आप लोगों को पाठ को समझने में कोई परेशानी न हो। दोस्तों, इस निबंध के माध्यम से लेखक विलियम सी डॉगलस भारत में अपने यात्रा के अनुभव का वर्णन किया है। दोस्तों, विलियम सी डॉगलस अमेरिका के रहने वाले थे और वह सुप्रीम कोर्ट के जज भी थे। ये सन 1950 में भारत यात्रा पर आए थे और उस समय भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हो चुका था। लेखक दिल्ली से बरेली ट्रेन के द्वारा जा रहे हैं, जिसकी गति बहुत ही धीमी है तथा वह प्रत्येक स्टेशन पर रुकते हुए चल रही थी। जब भी ट्रेन किसी स्टेशन पर रुकती थी तो यह तुरंत रेलगाड़ी से उतरकर प्लेटफार्म पर आ जाते थे और टहलने लगते थे और लोगों से बातचीत भी करते थे। ऐसे ही इनका क्रम चल रहा था। मार्ग में जो भी गांव, शहर, नदियां और जंगल आदि दिखाई दिया, इन्होंने उसका बहुत बारीकी से वर्णन किया है। ऐसे ही अपने यात्रा के क्रम में एक ऐसे स्टेशन पर आते हैं जहाँ पे तरह-तरह के लोग थे, जिनमें सिख, ईसाई, मुस्लिम, सैनिक, कूली आदि तरह-तरह के लोग थे और वे सभी लोग नंगे पांव और सफ़ेद रंग के ढीले ढाले कपड़े पहने हुए थे। ये कम से कम तीन लोगों से पूछते थे, उसके बाद उन्हें एक ऐसा व्यक्ति मिलता था जो इनसे अंग्रेज़ी में बात कर सकता था। तो वे उस व्यक्ति से सांसारिक घटनाओं, भारत और अन्य तरह-तरह के मुद्दों पर बात करते। और जब ऐसे ही वह बात कर रहे थे तो एक स्टेशन पर इनके बात करने का लोगों के साथ जो क्रम था, सिलसिला था, वो टूट जाता है, क्योंकि जैसे ही वह स्टेशन पर उतरते हैं तो छोटे-छोटे बच्चों का समूह आके इन्हें चारों तरफ से घेर लेता है। वे सभी टोकरियों को बेच रहे थे और ज़ोर-ज़ोर से अपने शब्दों को बोल रहे थे, जिसको लेखक विलियम सी डॉगलस बिल्कुल भी समझ नहीं पाते हैं। लेकिन उन बच्चों की आकांक्षाएं या इच्छाएं स्पष्ट रूप से प्रकट हो रही थी कि वो लोग टोकरी ही बेचना चाह रहे थे, क्योंकि वो लोग सोच रहे थे कि ये एक अंग्रेज़ हैं जो कि उनके इस व्यापार के लिए एक अच्छे ग्राहक हैं। लेखक विलियम सी डॉगलस आगे बताते हैं कि ये सभी बच्चे शरणार्थियों के बच्चे थे। जब भारत और पाकिस्तान के बीच बंटवारा हुआ था तो वहाँ से लाखों लोग अपने घरों को छोड़ के भारत आ गए थे। जब उन्होंने पाकिस्तान से चलना शुरू किया था तो वे पहले से ही वहाँ गरीब थे और जब उन्होंने अपने साथ थोड़ा बहुत भोजन और कुछ सामान लेके अपनी यात्रा को शुरू किया तो वे लोग अत्यधिक और गरीब हो गए। जैसे ही अपनी यात्रा में वे आगे बढ़ते हैं, कुछ ही समय में उनका भोजन समाप्त हो जाता है और कुछ ही दिनों के बाद भूख और कमज़ोरी की वजह से वो लोग मार्ग में ही गिरने पड़ने लगते हैं, जिससे उनकी मृत्यु भी हो जाती है। तो लेखक यही बता रहे हैं कि ये सब बच्चे उन्हीं शरणार्थियों के बच्चे थे जो भारत और पाकिस्तान के पार्टीशन के दौरान इंडिया आए थे। लेखक आगे बता रहे हैं कि ये सभी बच्चे उन्हीं शरणार्थियों के बच्चे थे जो भारत और पाकिस्तान के बंटवारा के दौरान इंडिया आ गए थे और वे या फिर उनके रिश्तेदार भारत में आकर छोटे-छोटे शहरों में या प्लेटफार्म पे आके टोकरी या अन्य सामान बना के अपनी रोजी रोटी या जीविका चलाने का प्रयास कर रहे थे। जब बच्चों ने इन पर दबाव बनाया तो ये टोकरी खरीदने के लिए बाध्य हो जाते हैं और ये बहुत सारी टोकरियाँ खरीदते हैं, जिनमें से फल रखने के लिए टोकरी, रद्दी कागज़ों को रखने के लिए और सिलाई मशीन के सामान को रखने के लिए ख़रीदते हैं और एक कुछ पैसे में कुछ छोटे-छोटे हाथ से बनाए हुए पंखों को भी खरीदते हैं। लेखक आगे कहते हैं, जब मैंने टोकरी खरीद लिया तो मेरे पास बिल्कुल भी जगह नहीं था, फिर भी बच्चों ने मुझ पर दबाव बनाया कि हम उन लोगों के और टोकरियों को या पंखों को ख़रीदें। तो ऐसे ही लेखक के सामने एक ऐसी लड़की खड़ी थी जिसकी उम्र लगभग नौ साल थी। वह एक ईमानदार विक्रेता थी और उसके आंखों में आंसू थे। वह ऐसे शब्दों में बोल रही थी जो किसी भी व्यक्ति के हृदय को पिघला सकता था या हृदय को द्रवित कर सकता था। चूँकि लेखक विलियम सी डॉगलस बहुत सारी टोकरियों को खरीद चुके थे और उनके पास बिल्कुल भी जगह नहीं था और ना ही उसे उन्हें दूसरे टोकरी की आवश्यकता थी। ये टोकरी को संभालते हुए अपने एक हाथ को अपनी जेब में डाला और कुछ छुट्टे पैसे बाहर निकाले और उस लड़की के टोकरी में रख दिए जो इनके बिल्कुल सामने टोकरी लिए हुए खड़ी थी।
कुछ ही समय वो लड़की उस पैसे को काफ़ी ध्यान से देखती है और इनको एहसास हो जाता है कि इन्होंने कुछ गलती कर दिया है। उसके कुछ ही समय में उस लड़की ने आत्मनिर्भरता और पूरी शालीनता से उस पैसे को वापस कर दिया, जिससे लेखक के पास एक ही रास्ता बचा कि वह उस टोकरी को इन्होंने ख़रीद लिया। उसके बाद उस लड़की ने अपने आंसुओं को पोंछा, मुस्कुराई और वहाँ से दौड़ते हुए प्लेटफार्म से चली जाती है। विलियम सी डॉगलस आगे बताते हैं कि इन्होंने जब यह कहानी पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे उनसे बताया तो यही कहते हैं यही एकमात्र कारण है जिसकी वजह से भारत और भारत के लोग मुझे प्रिय लगने लगे। और विलियम सी डॉगलस आगे कहते हैं कि चाहे वो गांव में रहने वाले लोग हों या फिर शहरों में उच्च पदों पर काम करने वाले लोग हों, दोनों लोगों के अंदर एक तीव्र लालसा है कि वो आत्मनिर्भर बने और मेहनत से अपनी जीविका कमाएं। लेखक आगे कहते हैं यह छोटी सी नौ साल की बच्ची जो कि बिल्कुल अशिक्षित, गरीबी में उसका जीवन यापन हुआ था, पालन पोषण हुआ था, फिर भी उसी ने भारत की एक भावना प्रधान आत्मा का जन्म दे दिया, अर्थात उसने बता दिया कि भारत के लोग ऐसे हैं, अर्थात आत्मनिर्भर हैं। आइए दोस्तों, lession 1 ek a girl with a basket की शुरुआत करते हैं। तो बास्केट में टोकरी होता है दोस्तों, तो एक गर्ल विथ ए बास्केट, इसको हिंदी में कह सकते हैं टोकरी वाली लड़की, जिसके लेखक विलियम सी डॉगलस हैं। About the author, author means लेखक होता है, तो लेखक के बारे में William C Douglas, ए जज of the Supreme Court of United State of America, visited India in 1950। तो जज मीन्स न्यायाधीश होता है, सुप्रीम कोर्ट मतलब सर्वोच्च न्यायालय, विजिटेड मतलब यात्रा किया या घूमने आए। तो William C Douglas is जज of the Supreme Court of United State of America. William C Douglas संयुक्त राज्य अमेरिका की सुप्रीम कोर्ट में एक न्यायाधीश थे जो 1950 में भारत की यात्रा पर आए थे। During his visit he happened to travel from New Delhi to Ranikhet, a hill station in the Himalayas. तो ड्यूरिंग मीन्स के दौरान, के समय होता है, तो विजिट मीन्स यात्रा, ट्रेवल मीन्स भी यात्रा होता है। अपनी यात्रा के दौरान उन्होंने अर्थात विलियम सी डॉगलस ने नई दिल्ली से रानीखेत की तरफ यात्रा किया, जो कि हिमालय की एक पर्वतीय क्षेत्र थी। He was a realistic and supporter of labour. तो रियलिस्टिक मीन्स यथार्थवादी होता है, सपोर्टर मीन्स समर्थक, ऑफ लेबर मीन्स श्रम। तो he was a realist and supporter of labour, वह एक यथार्थवादी और श्रम को समर्थक करने वाले थे।
He also loved self respect and self confidence. वह अर्थात विलियम सी डॉगलस आत्मसम्मान और आत्मविश्वास को भी पसंद करते थे। He was fascinated and charmed with the natural beauty of India. Fascinated means आकर्षित हुए, चार्म मीन्स आकर्षण होता है, विद the natural मतलब प्राकृतिक या स्वाभाविक, ब्यूटी मीन्स सुंदरता या सौंदर्य होता है। तो he was fascinated and charmed with the natural beauty of India. वह अर्थात विलियम सी डॉगलस भारत की प्राकृतिक सुंदरता की तरफ आकर्षित हुए। A girl with a basket is one of his famous essay. तो फेमस मीन्स प्रसिद्ध होता है, लोकप्रिय होता है, एसे मीन्स निबंध। तो a girl with a basket is one of his famous essay. A girl with a basket उनका एक प्रसिद्ध निबंध है। आगे देखते हैं दोस्तों, about the lesson. A girl with a basket has written by William C Douglas who came to India after the partition of the country in 1950. Written means लिखा गया है, हु मतलब जो, केम मीन्स आए थे, India means Bharat, partition means बंटवारा या विभाजन होता है, कंट्री मीन्स देश। तो a girl with a basket has been written by William C Douglas. A girl with a basket अर्थात टोकरी वाली लड़की विलियम सी डॉगलस द्वारा लिखा गया है। Who came to India, जो देश की विभाजन के बाद 1950 में भारत आए थे, अर्थात जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हो गया था। At that time India was full of refugees who were driven away by the communal fanaticism of Pakistan. At that time means उस समय, फुल ऑफ मीन्स भरे पड़े थे, रिफ्यूजीज मीन्स शरणार्थी लोग, हु मीन्स जो, वेयर ड्रिवन अवे मतलब चले आए थे, बाय द कम्युनल, कम्युनल मतलब सांप्रदायिक होता है या धार्मिक होता है, फैनाटिसिज्म मीन्स कट्टरता। तो at that time India was, उस समय अर्थात जब ये 1950 में भारत में आए थे तो भारत शरणार्थियों से भरा पड़ा था जो धार्मिक कट्टरता के भय से भारत आ गए थे। He had a unique experience at one of the railway station. तो यूनिक मीन्स अद्वितीय, अनोखा होता है, एक्सपीरियंस मीन्स अनुभव। उन्हें अर्थात विलियम सी डॉगलस को एक रेलवे स्टेशन पर एक अनोखा या अद्वितीय अनुभव होता है।
Many refugee children were selling small article like baskets and fan. तो मेनी रिफ्यूजी मतलब कई शरणार्थी, चिल्ड्रन बच्चे, सेलिंग मीन्स बेच रहे थे, स्मॉल में छोटे छोटे, आर्टिकल में सामान होता है, बास्केट में टोकरी, फैंस मीन्स पंखे। तो many refugee children were selling small article like basket and fans. तो बहुत शरणार्थी बच्चे या कई शरणार्थी बच्चे छोटे छोटे सामान जैसे टोकरियों और पंखों को बेच रहे थे। He was impressed with a little girl of nine year. तो इम्प्रेस्ड मतलब प्रभावित हुए, नाइन ईयर मतलब नौ साल की, लिटिल मीन्स छोटा। तो he was impressed with a little girl of nine year, वह एक नौ साल की छोटी बच्ची या नौ साल की छोटी लड़की से अत्यधिक प्रभावित हुए। This essay is the recollection of his valuable experience. तो एसे मीन्स निबंध होता है, रिकलेक्शन मतलब संग्रह होता है, वैल्यूएबल मतलब बहुमूल्य, कीमती, एक्सपीरियंस मतलब अनुभव। यह निबंध उनके अर्थात विलियम सी डॉगलस के बहुमूल्य अनुभवों का एक संग्रह है। आगे देखते हैं दोस्तों। I had left New Delhi for the Himalayas. I मतलब मैं अर्थात William C Douglas, left means छोड़ दिया या चल दिया। I had left New Delhi for, मैं नई दिल्ली से हिमालय के लिए चल दिया। I was going as far as Bareilly by train and then by car to Ranikhet, an old British army hill station located on a six thousand foot ridge opposite a one hundred twenty mile stretch of snow capped Himalayas. तो I was going, मैं जा रहा था, एज फार एज साथ ही साथ, बरेली, बाई ट्रेन मतलब रेलगाड़ी के द्वारा, देन मीन्स तब, बाई मतलब द्वारा होता है, ओल्ड ब्रिटिश आर्मी मतलब पुरानी अंग्रेजी सेना, हिल स्टेशन मीन्स पर्वतीय क्षेत्र होता है, लोकेटेड मीन्स स्थित था, रिज मीन्स ऊंचा, अपोजिट मीन्स सामने होता है, स्ट्रेच मीन्स फैला हुआ, स्नो कैप्ड मीन्स बर्फ से ढका हुआ। तो I was going as far as Bareilly by train, मैं रेलगाड़ी द्वारा बरेली जा रहा था और तब कार द्वारा रानीखेत जा रहा था। दोस्तों रानीखेत के बाद डैश लगाया तो इसके बारे में एक्स्ट्रा नॉलेज दिया गया है। An old British army hill station अर्थात रानीखेत अंग्रेजी सेना की एक पुरानी छावनी थी जो 120 मील बर्फ से ढके हुए या 120 मील में फैले हुए बर्फ से ढके हुए हिमालय की पर्वत श्रेणियों के सामने 6000 फीट की ऊंचाई पर स्थित था।
The train was slow and it stopped at all the way station. तो ट्रेन मीन्स रेलगाड़ी होता है, स्लो मतलब मध्यम या धीमा, स्टॉप्ड मीन्स रुकती थी या ठहरती थी, all the way, all means सभी, वे मीन्स मार्ग। द ट्रेन वाज स्लो, लेखक बता रहे हैं कि द ट्रेन वाज स्लो, रेलगाड़ी बहुत धीमी थी, अर्थात उसकी गति बहुत धीमी थी, वह धीरे धीरे चल रही थी। And stopped at all the way station, और यह प्रत्येक मार्ग के स्टेशनों पर रुकती थी। At every stop I swung open the door of my compartment and walk the platform. At every stop मतलब प्रत्येक स्टॉप पे, आई स्वंग ओपन मतलब खोल देता था, द डोर मीन्स दरवाज़ा होता है, कंपार्टमेंट मीन्स रेलगाड़ी का डिब्बा, वॉक मीन्स टहलता था। तो at every stop I swung open the, मैं प्रत्येक स्टेशन पे रेलगाड़ी के डिब्बे को खोल देता था और प्लेटफॉर्म पर टहलता था। अगला पैसेज देखते हैं दोस्तों। The platform were packed with people, Sikh, Muslims, Hindus, soldiers, merchants, priest, porters, beggars, hawkers. तो पैक्ड मीन्स भरे पड़े थे, पीपुल मीन्स लोग होता है, सोल्जर्स मीन्स सैनिक, मर्चेंट्स मीन्स व्यापारी, प्रीस्ट मीन्स पुजारी होता है, पोर्टर्स मीन्स कूली, बेगर्स मीन्स भिखारी, हॉकर्स मीन्स फेरी वाले। The platform were packed with the people. तो दोस्तों ये एक ऐसे स्टेशन में पहुंचते हैं जहाँ पे बहुत सारे लोग थे, तो उन्हीं के बारे में बता रहे हैं। The platform were packed with the people, platform Sikh, Muslim, Hindu, सैनिकों, व्यापारियों, पुजारियों, कूलियों, भिखारियों और फेरी वालों से भरा पड़ा था, अर्थात वहाँ तरह तरह के लोग थे। Almost everyone was barefoot and dressed in loose white garments. Almost means अधिकांश या लगभग, एवरी वन मीन्स सभी, वाज बेयरफुट, बेयरफुट मीन्स नंगे पांव होता है, ड्रेस मीन्स पहने हुए थे, लूज मतलब ढीले ढाले, वाइट मीन्स सफ़ेद, गारमेंट्स मीन्स कपड़े। तो almost everyone was barefoot, अधिकांश या अधिकतर लोग नंगे पांव थे और सफ़ेद ढीले ढाले कपड़े पहने हुए थे। I would ask at least three people before I could find one who spoke English. तो I would ask, मैं पूछा हूँगा, एटलीस्ट मीन्स कम से कम, थ्री पीपुल मतलब तीन लोगों से, बिफोर मीन्स पहले होता है, फाइंड मीन्स पाना या मिलना भी होता है, वन मतलब एक, हू मीन्स जो, स्पोक इंग्लिश जो इंग्लिश बोल सकता था, अंग्रेजी में बात कर सकता था। लेखक विलियम सी डॉगलस कहते हैं कि मैं कम से कम तीन लोगों से पूछता था, उसके बाद मुझे एक ऐसा व्यक्ति मिलता था जो अंग्रेजी में बात कर सकता था।
We would talk world affairs and every major topic the news of the day produced. तो वी मतलब हम सब, टॉक मीन्स बात करते थे, वर्ल्ड अफेयर मतलब सांसारिक घटनाओं, एवरी मतलब प्रत्येक, मेजर मतलब मुख्य, टॉपिक मतलब शीर्षक होता है, बिंदु होता है, विषय होता है, न्यूज़ मतलब अखबार, प्रोड्यूस मीन्स प्रकाशित हुए थे अर्थात छपे हुए थे। तो हम सब सांसारिक घटनाओं और उस दिन समाचार पत्रों या अखबारों में प्रकाशित मुख्य बिंदुओं पर बात करते थे। In this way I was trying to get a feel of the pulse of the nation, checking opinion against official attitudes and reports. In this way means इस प्रकार से, ट्राइंग मीन्स प्रयास कर रहा था, टू गेट मतलब पाने के लिए, pulse of the nation, pulse means नाड़ी होता है, नेशन मीन्स राष्ट्र, चेकिंग मीन्स जांच करना, ओपिनियन मीन्स राय या विचार होता है, अगेंस्ट मीन्स खिलाफ भी होता है लेकिन यहाँ तुलना करना होगा, ऑफिशियल मीन्स सरकारी, एटीट्यूड मतलब दृष्टिकोण, एंड रिपोर्ट्स, रिपोर्ट्स मीन्स सूचनाएं। लेखक विलियम सी डगलस कहते हैं इस प्रकार से मैं सरकारी दृष्टिकोण और सूचनाओं के माध्यम से देश की नाड़ी को जानने का प्रयास कर रहा था, अर्थात यहाँ के लोगों के विचारों को जानने का प्रयास कर रहा था कि वो लोगों की भावनाएं क्या हैं, वे लोगों की सोच क्या है। अगला पैसेज देखते हैं दोस्तों। The route lay through one of the richest of India's agricultural area. Route means मार्ग या रास्ता होता है, थ्रू मतलब के बीच से होकर, रिचेस्ट मीन्स धनी अर्थात सबसे समृद्धशाली, एग्रीकल्चरल मतलब कृषि क्षेत्र होता है। The route lay through one of the richest of India's agriculture area. लेखक विलियम सी डगलस कहते हैं कि मेरा दिल्ली से रानीखेत जाने का मार्ग भारत के सबसे अधिक धनी कृषि क्षेत्रों में होकर था, अर्थात मैं एक ऐसे क्षेत्र से होकर जा रहा था जहां फसलों की पैदावार बहुत अधिक होती है, वह या फिर वह भारत का एक प्रमुख कृषि प्रधान क्षेत्र था। This was the plain of the upper Ganga river a thousand feet above sea level but tropical. तो प्लेन मतलब मैदान होता है, अपर गंगा मतलब ऊपरी गंगा, रिवर मीन्स नदी होता है, अ थाउजेंड फीट मतलब एक हज़ार फीट, एबव मीन्स ऊंचा, सी लेवल मीन्स समुद्र तल होता है, बट मीन्स लेकिन, ट्रॉपिकल मतलब उष्णकटिबंधीय होता है अर्थात गर्म प्रदेश। This was the plain of the upper Ganga river. ये कह रहे हैं कि यह गंगा नदी का ऊपरी मैदान था, a thousand feet above sea level, जो समुद्र तल से एक हज़ार फीट ऊंचा था लेकिन गर्म प्रदेश था, अर्थात फिर भी वहाँ गर्मी थी।
The Ganga was brown silt swollen with flood waters, its overflow inundating thousand of acre of the rice. Brown means भूरा होता है, सिल्ट मीन्स बालू या रेती होता है। The Ganga was brown silt यानी गंगा का रंग मटमैला था या भूरे रंग का था। Swollen with flood water, swollen means उमड़ना होता है, फ्लड मतलब बाढ़ होता है, water. Its overflow, overflow means अत्यधिक बहाव या तेज बहाव, इन्यूंडेटिंग मीन्स डुबोए हुई थी, थाउजेंड मतलब हजारों, एकड़ मतलब एकड़। The Ganga was brown silt यानी गंगा का रंग भूरे रंग का अर्थात मटमैला था। स्वॉलन विथ फ्लड वाटर जो बाढ़ के पानी से उमड़ रही थी अर्थात गंगा नदी में बाढ़ आई हुई थी। Its overflow inundating thousand of acre of rice, इसके अत्यधिक या तेज बहाव ने अर्थात बाढ़ ने हजारों एकड़ चावल की खेती को डुबोए हुए थे या फिर जलमग्न की हुई थी। To the north were jungle, great expanses of grass higher than a man's head and unbroken except for an occasional clump of trees, the home of tiger, elephant, pythons and cobra. To the north were jungle, great expanses of grass, उत्तर की तरफ जंगल थे, ग्रेट एक्सपेंसेस ऑफ ग्रास मतलब घास के विशाल मैदान या घास के विशाल क्षेत्र, higher than a man's head, उत्तर की तरफ जंगल थे और मनुष्य के सिर से भी अधिक ऊंची घास का विशाल मैदान था या विशाल क्षेत्र था। And unbroken except, unbroken means अटूट, एक्सेप्ट के अलावा फॉर एन ओकेजनल मतलब कहीं कहीं, क्लम्प में समूह होता है of trees. And unbroken except for, और इसके अलावा इसके अतिरिक्त कहीं कहीं वृक्षों के समूह थे। The home of tiger, elephant, pythons and cobras, और ये मैदान चीता, हाथियों, अजगरों और कोबरों अर्थात जहरीले सर्पों का निवास स्थान था। ये लोग वहाँ रहते थे। Everywhere else there was flat land running to the horizon, but dotted here and there by the sacred banyan tree or by the row of pakar trees shaped like elm and having thick twisted trunk. Everywhere मतलब हर जगह, एल्स मीन्स अलावा, there was flat, flat means चौरस होता है, समतल होता है, लैंड मीन्स मैदान या ज़मीन, रनिंग मीन्स फैले हुए, टू the horizon मतलब क्षितिज होता है। एवरीवेयर एल्स और इसके अलावा सब जगह चौरस मैदान थे जो क्षितिज तक फैले हुए थे, अर्थात दूर दूर तक समतल मैदान ही दिख रहे थे। But dotted here and there, dotted मतलब उगे हुए थे, खिले हुए थे, here and there मतलब यहाँ और वहाँ अर्थात कहीं कहीं। सैक्रेड बनियान, सैक्रेड मीन्स पवित्र होता है या धार्मिक भी कह सकते हैं, बनियान मीन्स बरगद, ट्री मीन्स पेड़। But dotted here and there by the sacred banyan tree, लेकिन यहाँ और वहाँ अर्थात कहीं कहीं पवित्र या धार्मिक बरगद का पेड़ था। Or by the row of pakar tree, row means कतार या पक्तियाँ होता है पाकड़ ट्री, या फिर पकड़ी के वृक्ष की पक्तियाँ थी, अर्थात कहीं कहीं पकड़ी के भी वृक्ष थे। दोस्तों पकड़ी का वृक्ष जो कि पीपल के वृक्ष के लगभग समान ही होता है। Shaped like elm and having thick twisted trunk, तो शेप्ड मीन्स आकार होता है, लाइक मीन्स की तरह, एल्म एक जंगली वृक्ष है, थिक मतलब मोटी, ट्विस्टेड मीन्स मुड़ी हुई, ट्रंक मीन्स तना होता है। इसको एक बार पुनः देख लेते हैं दोस्तों। Everywhere else there was flat land running to the horizon, इसके अलावा सभी जगह चौरस और क्षितिज तक अर्थात दूर दूर तक फैले हुए चौरस मैदान थे। But dotted here and there by the sacred banyan tree, और यहाँ और वहाँ अर्थात कहीं कहीं पवित्र बरगद के पेड़ और पकड़ी के वृक्षों की पत्तियाँ थी। शेप्ड लाइक एल्म, और इनका अर्थात पकड़ी और बरगद के पेड़ का आकार जंगली वृक्ष एल्म के समान था। And having thick twisted trunk, और इसकी मोटी और मुड़ी हुई तनाएँ थी, अर्थात एक दूसरे से जुड़ी हुई थी, अर्थात hot humid air was moving in from the south west. Hot means गर्म होता है, ह्यूमिड मीन्स नमी युक्त, एयर मीन्स हवा, वाज मूविंग मतलब चल रही थी अर्थात बह रही थी, साउथ वेस्ट मतलब दक्षिण पश्चिम। Hard humid air was moving in from the south west, यानी गर्म नमी या आर्द्रता युक्त हवाएं दक्षिण पश्चिम की ओर से चल रही थी। Monkeys, some of them mothers with babies clinging to them and riding underneath, swung off trees at the station looking for the food. तो मंकीज मतलब बंदरिया होता है, सम ऑफ देम मतलब उनमें से, मदर्स मीन्स माताएं, विथ बेबीज मतलब बच्चों के साथ, क्लिंगिंग मीन्स चिपकाए हुए थे, लटकाए हुए थे, टू देम मतलब उन लोगों को अर्थात अपने बच्चों को, and riding underneath, riding means चलकर, अंडरनीथ मतलब नीचे होता है, स्वंग ऑफ मतलब झूल कर, ट्रीज मतलब वृक्षों से, एट द स्टेशन मतलब स्टेशनों पे, लुकिंग फॉर फूड, लुकिंग मतलब तलाश होता है, फॉर फूड मतलब भोजन की।
तो monkeys some of them mothers, आगे लेखक कह रहे हैं कि मंकीज सम ऑफ मदर्स, कुछ बंदर थे जिनमें कुछ माताएं अपने बच्चों को अपने पेट से चिपकाए हुई थी। And riding underneath swing of tree, और वह वृक्षों से झूलकर स्टेशनों पे भोजन की तलाश में आ गई थी। The villages we passed had walls made of mud mixed with water and cow dung. The villages means गांव, वी मतलब हम सब, पास्ड मीन्स गुजरना होता है, वॉल्स मीन्स दीवार, मेड ऑफ मीन्स बनी हुई थी, मड मीन्स कीचड़ होता है, कीचड़ से मतलब यहाँ मिट्टी के, mixed with water and cow dung means गाय का गोबर होता है। लेखक विलियम सी डॉगलस कहते हैं कि the village we has passed, the हम लोग जिन गांव से गुजरे उन गांव की दीवारें गाय के गोबर से लिपी हुई थी या पुती हुई थी। Their peaked roof were thatched, bundle of grass tied to bamboo poles stretch across the rafters. Peaked means चोटी होता है अर्थात ऊपरी भाग पर छत पर, थैच्ड मीन्स छप्पर। तो their peaked roof were thatched, उनके छतों के ऊपर छप्पर बने हुए थे। Bundle of grass, bundle means गट्ठर होता है, ग्रास मीन्स घास, टाइड मीन्स बंधे हुए, बम्बो मीन्स बांस, स्ट्रेच मीन्स फैलाकर, अक्रॉस मीन्स एक तरफ से दूसरे तरफ, रैप्टर्स मीन्स बल्ली होता है। तो दोस्तों ये जिन गांव से गुजर रहे हैं उसका वर्णन काफ़ी इन्होंने बारीकी से किया है और ये बता रहे हैं कि छप्पर कैसे बना था। Bundle of grass tied to the bamboo poles, यानी घास के गट्ठर को बांस के खंभे में बांध कर एक तरफ से दूसरे तरफ फैलाकर बने हुए थे, अर्थात ये छप्पर को बनाने की प्रक्रिया का वर्णन कर रहे हैं। That day the pumpkin vines that grew over them were in bloom, trailing streak of yellow over drab walls. That day means उन दिनों, पंपकिन मीन्स कद्दू, विन्स मीन्स लताएं, that means जो, ग्रू ओवर, ग्रू मतलब बढ़ना होता है, विकसित होना, ओवर देम मतलब उनके ऊपर अर्थात छप्परों के ऊपर, ब्लूम मीन्स विकसित होना, खिलना होता है, ट्रेलिंग मीन्स लटकना, स्ट्रिक मीन्स धाराएं, येलो मीन्स पीला, ओवर मीन्स ऊपर, ड्रैब वॉल्स मीन्स भद्दी दीवार। लेखक विलियम सी डॉगलस कह रहे हैं कि that day मतलब उन दिनों, अर्थात जब ये यात्रा कर रहे थे, पंपकिन विंस कद्दू की लताएं उनके अर्थात उन छप्परों के ऊपर बढ़ गई थी, were in bloom trailing streak of yellow over drabs, और उन भद्दी दीवारों पर लटक रही थी, अर्थात were in bloom trailing streaks of yellow over drab, और उन पीले रंग की धब्बी दीवारों पर लटक रही थी।
आगे देखते हैं दोस्तों। At one station my routine of talking with the people was interrupted. At one station मतलब एक स्टेशन पर, माई रूटीन मतलब सिलसिला होता है, दिनचर्या होता है या क्रम भी कह सकते हैं आप। टॉकिंग मतलब बात करने का, विद the people मतलब लोगों के साथ, वाज इंटरप्टेड मतलब बाधित हो गया अर्थात रुक गया। At one station my routine of talking, लेखक विलियम सी डॉगलस कहते हैं कि एक स्टेशन पर मेरे लोगों के साथ बात करने का सिलसिला या क्रम बाधित हो गया अर्थात टूट गया। As soon as I alighted a group of young children gathered around me. As soon as मतलब जैसे ही या ज्यों ही, आई मतलब मैं, एलाइटेड मतलब नीचे उतरा, ग्रुप मीन्स समूह होता है, झुंड होता है, यंग चिल्ड्रन मतलब छोटे बच्चों का, गैदर्ड मतलब इकट्ठा हो गए, अराउंड मीन्स चारों तरफ, मी मतलब मेरे। तो as soon as I alighted a group of young children gather around me, तो जैसे ही मैं नीचे उतरा था, प्लेटफॉर्म पर आया, तो छोटे बच्चों का एक झुंड मेरे चारों तरफ इकट्ठा हो गया। They were selling baskets, hand woven reed basket with simple design and patterns. They means वे लोग, वे लोग अर्थात वे छोटे बच्चे, सेलिंग मतलब बेच रहे थे, बास्केट्स में टोकरियों को, हैंड वुवन मतलब हाथ से बुनी हुई, रीड बास्केट सरकंडे की बनी हुई, विथ सिंपल डिज़ाइन जिसमें सामान्य रंग रूप या चित्रकारी किए गए थे, पैटर्न मीन्स नमूना होता है। वे अर्थात वे छोटे छोटे बच्चे हाथ की बुनी हुई, सरकंडे की बनी हुई, साधारण चित्रकारी और नमूने से युक्त टोकरियों को बेच रहे थे। They held the basket high, shouting words I did not know but conveying unmistakably their desire. Held मतलब पकड़े हुए थे बास्केट में टोकरियों को, हाई मतलब ऊपर उठाकर, शाउटिंग मतलब बोल रहे थे, चिल्ला रहे थे, नो मीन्स जानना होता है दोस्तों, कन्वेइंग मतलब प्रकट होना या मालूम हो रहा था, अनमिस्टेकेबली मतलब स्पष्ट रूप से या साफ साफ, देयर मतलब उनका अर्थात उन सभी का, डिज़ायर मतलब इच्छाएं। They held the basket high, वे लोग टोकरियों को ऊंचा उठा के अपने शब्दों को बोल रहे थे। और लेखक विलियम सी डॉगलस कह रहे हैं I did not know, मैं नहीं जानता, बट कन्वेइंग अनमिस्टेक, लेकिन उनकी इच्छाएं स्पष्ट रूप से प्रकट हो रही थी, अर्थात इनको ऐसा लगा कि बच्चे अपनी टोकरियों को बेचना चाह रहे थे। अगला पैसेज देखते हैं दोस्तों। तो these were refugee children, these मतलब ये सभी, रिफ्यूजी मतलब शरणार्थी होता है, चिल्ड्रन बच्चे, तो these were refugee ये सभी शरणार्थी बच्चे थे, अर्थात वे लोग जो पार्टीशन के दौरान भारत आ गए थे उन्हीं के सभी बच्चे थे। When partition between India and Pakistan was decreed, hundreds of thousands of people pulled up their roots and changed their residences.
तो व्हेन मतलब जब होता है, पार्टीशन मतलब विभाजन या बंटवारा होता है, बिटवीन मीन्स के बीच, डिक्रीड मतलब घोषणा हुआ, हंड्रेड्स मतलब सैकड़ों, ऑफ थाउजेंड मतलब हज़ार, पीपल मीन्स लोग, पुल्ड अप मतलब छोड़ दिए, दियर रूट्स मतलब अपने घरों को, रूट्स मतलब यहाँ घर से मतलब है, चेंज मतलब परिवर्तित कर लिया, दियर मतलब अपने, रेसिडेंसेस मतलब निवास स्थान को। When partition between India and Pakistan was decreed, जब भारत और पाकिस्तान के बीच विभाजन की घोषणा हुई या बंटवारा का फैसला हुआ, तो hundreds of thousand of people, तो लाखों लोग अपने घरों को छोड़ दिए, एंड चेंज दियर रेसिडेंसेस और अपने निवास स्थान को बदल दिए अर्थात परिवर्तित कर लिए। Nine million people left Pakistan and came to India driven by the fear of religious fanaticism. Nine million मतलब मिलियन मीन्स लाख होता है दोस्तों, एक मिलियन में दस लाख होता है, तो नाइन मिलियन मतलब नब्बे लाख, पीपल मीन्स लोग, लेफ्ट मीन्स छोड़ दिया पाकिस्तान, एंड केम मीन्स आ गए, टू इंडिया मतलब भारत, ड्रिवन मतलब चलकर या के कारण, फियर मीन्स भय होता है, रिलीजियस मतलब धार्मिक, फैनेटिसिज्म मतलब कट्टरता। Nine million people left Pakistan and came to India, नब्बे लाख लोगों ने पाकिस्तान को छोड़ दिया और भारत आ गए। Driven by the fear of religious fanaticism, और धार्मिक कट्टरता के भय से डर कर वे लोग भारत आ गए। एक बार फिर से देखते हैं दोस्तों, nine million people left Pakistan, नब्बे लाख लोगों ने पाकिस्तान छोड़ दिया और धार्मिक कट्टरता के भय से ये लोग भारत आ गए। They were poor people to start with, they were poorer as they began their long trek, for all they could carry was a bit of food and a few belongings. तो they were poor people, poor मतलब निर्धन होता है, गरीब होता है, पीपल मीन्स लोग, स्टार्ट मतलब प्रारंभ करना, विथ, तो they were poor people to start, वे अर्थात जो शरणार्थी लोग थे जब उन्होंने वहाँ से चलना शुरू किया था तो वे लोग गरीब थे अर्थात पहले से ही निर्धन थे। दे वेयर पुअरर मतलब उससे भी अधिक गरीब हो गए, एज मतलब जब या जैसे, दे बिगैन टू दियर मतलब अपनी लॉन्ग मीन्स लंबी, ट्रैक मतलब सामान के साथ यात्रा करना। जब उन्होंने सामान के साथ अपनी लंबी यात्रा शुरू की तो वे लोग और अधिक गरीब हो गए। For all they could carry was a bit of food and few, for means क्योंकि, ऑल मीन्स सभी, दे मीन्स वे लोग, कुड कैरी मतलब ला सके थे, ए बीट मतलब थोड़ा सा, फूड मीन्स भोजन, फ्यू मतलब कुछ, बिलोंगिंग मीन्स सामान्य वस्तुएं होता है। तो they were poor people to start with, वे लोग अर्थात शरणार्थी लोग जब उन्होंने अपनी यात्रा प्रारंभ की थी तो वो लोग गरीब थे। They were poorer as they began their long trek, जब उन्होंने अपने लंबी यात्रा प्रारंभ की तो वो और भी अधिक गरीब हो गए। For all they carry could could carry was a bit of food. For all they could carry, क्योंकि वो लोग अपने साथ थोड़ा सा भोजन और अपने कुछ सामान ही ला सके थे। Soon they were out of food, soon मतलब शीघ्र, दे में वे लोग, आउट ऑफ फूड मतलब उनका भोजन समाप्त हो गया। तो soon they were out of food, शीघ्र ही उनका भोजन समाप्त हो गया। A few days after they started they began to fall by the wayside from the weakness of hunger and died where they fell. A few days after they started, few days मतलब कुछ ही दिनों, आफ्टर दे स्टार्टेड मतलब अपनी यात्रा शुरू करने के कुछ ही दिनों बाद, दे बिगैन टू फॉल मतलब गिरना प्रारंभ हो गए, बाय वे साइड मतलब मार्ग में ही, वीकनेस ऑफ हंगर भूख की कमजोरी के कारण अर्थात दुर्बलता के कारण। तो a few days after they started, अपनी यात्रा शुरू करने के कुछ ही दिनों बाद वे लोग मार्ग में ही दुर्बलता की वजह से मार्ग में गिरना प्रारंभ हो गए। And died where they fell, और वे लोग जहाँ गिरे वहीं पे मर गए।